हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, और जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो भी सीख सकते हैं vocab. हम इसमें नया करते क्या है, इसमें हम Mnemonics का यूज करते हैं और Mnemonics के साथ साथ पिक्चर का भी यूज करते हैं और स्टोरी के रूप में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको चीज़ें ज़्यादा समय तक याद रहे। और अभी तक हम लोगों ने 16 क्लासेस सक्सेसफुली कंडक्ट कर ली हैं। आज हमारा सेवेंथ सेवनटीन्थ एपिसोड है, ऐसा बोल सकते हो आप कि हमारा सेवनटीन्थ क्लास है, ठीक है। और हमारी क्लास डेली 5 पी एम पे होती है, ठीक है, मंडे टू सैटरडे। और इसमें हम नया करते क्या है, इसमें हम नया एक चीज़ और इंक्लूड करते हैं कि प्रीवियस ईयर के vocab कर लेते हैं, रिसेंट जो भी exam हुए होंगे, और उसके साथ साथ हम डिस्कस कर लेते हैं english grammar के बेहतरीन रूल्स, ठीक है। और हमारी क्लास 25 से 30 मिनट की होती है। ये एक कंप्लीट पैकेज है आपके लिए, english के लिए एक कंप्लीट पैकेज है ये क्लास। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे हर क्लास के लास्ट में एक आपको होमवर्क मिलता है जिसका आंसर करना होता है आपको कमेंट बॉक्स में, ठीक है। हमारी क्लास जब 5:30 पी एम पे ओवर हो जाती है तो 5:30 पी एम से लेकर 10 पी एम तक आपको सेम डे में कमेंट करने होते हैं। अगर इन बीच में आपने कमेंट किया तो मैं आपके कमेंट इंक्लूड करूंगा वीडियो में, अदरवाइज सॉरी मैं नहीं कर पाऊंगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप नहीं करें, आप कमेंट करो, ठीक है। अपने आंसर्स भी बताओ कि आपके कितने सही हुए हैं और जो क्वेश्चन दिया उसके आंसर्स भी दो। तो कल के क्वेश्चन का आंसर दिया है मधुलिका पाटिल ने, स्वाति ने दिया है, और इसका जी बोल रही नाइस सेशन। तो आप लोग जब ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे कमेंट करते हो तो हमें भी अच्छा लगता है और हम चाहते हैं कि हम आपके लिए और भी अच्छे कंटेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है। रानी कुमारी ने भी बोला नाइस सेशन, तो थैंक यू आप लोगों का। तो मैं अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ये जो क्वेश्चन है साइट फॉर सोर आई, ये आगे चल के आपको मिलेंगे हमारी क्लास में, तो आपको मैं वहीं पे डिस्कस कर दूंगा। तो चलिए बिना देरी के अपना क्लास स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का पहला वर्ड है हमारा असेंबल। असेंबल मतलब क्या होता है, एकत्रित होना, ठीक है। अमास, गेट टुगेदर, कॉन्ग्रेगेट, ये सब इसके सिनोनिम्स है। तो असेंबल देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे पिक्चर से, कार जो होती है, कार मैन्युफैक्चर करते हैं तो सारे पार्ट्स अलग अलग बनते हैं, ठीक है, और इसको फिर एक जगह लाके असेंबल करते हैं तब जाके हमारा कार तैयार होता है। तो असेंबल मतलब होता है एकत्रित करना, ठीक है। आप असेंबली, असेंबल से ऐसे याद रखो, असेंबली इसी से बना है। जब असेंबली होती थी स्कूल में तो क्या होता था, सारे बच्चे एक साथ एकत्र होते थे, ठीक है। तो इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा डिसमेंटल, डिस्पर्स। चलिए नेक्स्ट बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट है असर्ट। असर्ट मतलब होता है दृढ़ता से कहना, ठीक है, दृढ़ता से कहना, ठीक, मतलब इंफेसाइज, एडवोकेट, आर्ग्यू, ये सब इसके सिनोनिम्स है। तो आज हम जो भी डिस्कस करेंगे मैक्सिमम वर्ड उसमें असर्ट आएगा, तो आपको चीजें याद रखनी है यहाँ पे असर्ट का, ठीक है। आगे मैं, मैं नहीं बताऊंगा, आगे मैं सिर्फ मीनिंग बताऊंगा आपको। तो असर्ट आपको याद रखनी है। असर्ट मतलब होता है कोई भी चीज पे इंफेसाइज, जोर डाल के कहना, ठीक है।
तो बी हर्ड, ठीक है, ये सब ऐसे देख पा रहे हो कि ये बंदा नहीं सुन पा रहा तो इस पर जोर डाल के कह रहा है, इसने माइक्रोफोन लिया है और इस पर जोर डाल के कह रहा है, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो जाएगा डिनाई, कॉन्ट्राडिक्ट। तो आगे के वर्ड्स, काफी सारे वर्ड्स एजर्ट से ही रिलेटेड आने वाले हैं, ठीक है। तो आप एजर्ट को ही रख लो Mnemonics में, ठीक है, तो आगे की चीजें आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएंगी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है एजर्शन। एजर्शन मतलब होता है दावा, डिक्लेरेशन, क्लेम, प्रोक्लेमेशन, ये सब प्रोक्लेमेशन, ये सब इसके क्या हो गए, सिनोनिम्स हो जाए। तो आप दावा करते हो तो क्या करते हो, अपनी बातों पे जब जोर डालते हो तभी तो आप दावा करते हो कि ये चीज मेरी है, ठीक है। कहीं पे आप साबित करने के लिए कोई भी चीज सही है क्लेम करते हो तो क्या करते हो, अपने जो आप जो भी बात बोलते हो उसमें थोड़ा सा इम्फेसाइज करते हो उसको, चीजों को थोड़ा सा दबाव लाते हो, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं दावा, एजर्शन। एंटोनिम्स की बात कर ले तो जाएगा कंफ्यूजन, डिसमे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एजर्टिव। एजर्टिव मतलब है निश्चयात्मक, ठीक है, जो चीज निश्चय हो, जिस चीज के लिए आप कॉन्फिडेंट हो, कंफर्म हो, ठीक है, तो उस चीज के लिए आप क्या करते हो, दबाव डाल के बोलते हो कि नहीं ये चीज मेरा सही है, मैं इस पे अडिग हूँ, ठीक है। डोमिनरिंग, कॉन्फिडेंट, फोर्सफुल, ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। अब जैसे आप देख सकते हो कि पत्नी हमेशा सही होती है तो वो उस चीज को एजर्टिव वे में बोलती है, मतलब क्या, कॉन्फिडेंटली बोलती है कि नहीं मैं इस चीज में सही हूँ, तुम यहाँ पे गलत थे। तो ऐसा आप याद रख सकते हो एजर्टिव से। आई भी आ रहा है ना, यहाँ से वाइफ रख सकते हो एजर्टिव, मतलब वाइफ क्या करती है, बातों को, अपने बातों को थोपती है, फोर्सफुली कहती है, ठीक है। तो एंटोनिम्स इसका हो जाएगा रिटायरिंग। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है एसेस। एसेस मतलब होता है आकलन, मेजर, इवैल्यूएट, जज इसके सिनोनिम्स हैं, ठीक है। एसेस आपको पता है, असेसमेंट जो करते हैं, आपको असेसमेंट देते हैं तो क्या करते हैं, वो आपका आकलन ही करते हैं, मेजर करते हैं कि आपने कितना पढ़ा है, ठीक है। आपका जो टेस्ट लेते हैं, असेसमेंट्स होते थे स्कूल्स में, ठीक है, तो वो इसलिए होते थे कि वो आपको इवेल्युएट कर सके। तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा डिस्पैरेज, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट जैसा कि आपको पता है कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आता है, तो आज का पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूट है वो है अपोलाइज। अपोलाइज मतलब क्या होता है, क्षमा मांगना, ठीक है। To express regret for something that one has done wrong, ऐसी बातों के लिए क्षमा मांगते हैं जब आप किसी भी चीज को गलत करते हो। ये देखिए ये कपल है, ये बंदा क्षमा मांग रहा है, क्यों मांग रहा है, क्योंकि इसके फोन में किसी और का कांटेक्ट था, किसी और का चैट था, वो इसकी गर्लफ्रेंड ने पढ़ लिया है, ठीक है। तो अब इसने गलती की है तो इसके लिए क्या कर रहा है, क्षमा मांग रहा है, अपोलाइज कर रहा है। अब इसकी पोल खुल गई है तो ये क्षमा मांग रहा है, ठीक है। ऐसे ले लो, अब, अब अगर आपकी पोल खुल गई, ठीक है, तो अब क्या करोगे, गिड़गिड़ाओगे, ठीक है, गिड़गिड़ाओगे मतलब क्या होगा, क्षमा ही मांगोगे कि नहीं नहीं ऐसा गलती से हो गया, अब नहीं होगा। तो अब आपकी पोल खुली तो आप गिड़गिड़ा रहे हो। तो ऐसे याद रखो ना अपोलाइज में कि ए, ए भी है, अब पोल, पी ओ एल से पोल याद रखना, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रहेंगी चीजें। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट है एपोस्टेसी। एपोस्टेसी मतलब होता है स्व, स्वधर्म त्याग, मतलब खुद से धर्म का त्याग कर देना, अपने बिलीफ्स को, रिलीजियस बिलीफ हो या पॉलिटिकल बिलीफ्स हो या किसी भी कारण से आप इसको त्याग कर देते हो। The state of having rejected your religious beliefs और योर पॉलिटिकल पार्टी और कॉज, किसी भी कारण से आप अपने स्वेच्छा से अगर धर्म का त्याग करते हो तो उसी को बोलते हो एपोस्टेसी, ठीक है। अब आप पोस्ट को क्या कर दियो, त्याग दियो अपने स्वेच्छा से, अपने स्वेच्छा से पोस्ट को त्याग कर दियो, ठीक है। अपोस्टेसी, पोस्ट याद रखो, पोस्ट को कौन छोड़ता है, कोई जबरदस्ती नहीं छोड़वाता। पोस्ट आप किसी अच्छे पोस्ट पे हो तो क्या करते हो, खुद से छोड़ देते हो। धर्म वाले पोस्ट पे हो तो आपको कोई फोर्स नहीं करेगा, आप धर्म वाला पोस्ट स्वेच्छा से त्यागते हो। तो यही होता है अपोस्टेसी, मतलब स्वधर्म त्याग, ठीक है। देख पा रहे हो यहाँ से ये बंदा उदास होके अपने धर्म को त्याग दिया है, ठीक है। तो ऐसे आप फिगर देखोगे तो आपको चीजें याद रहेगी। और ऐसे याद रखना कि कोई धर्म का पोस्ट था उसका त्याग करना पड़ा तो क्या कैसे करेंगे, स्वयं करेंगे, तो स्वधर्म त्याग होता है अपोस्टेसी मतलब। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अपोस्टल। अपोस्टल मतलब प्रचारक, a pioneer of a reform movement, जो सबसे आगे चले, ठीक है। कोई पायोनियर मतलब क्या होता है, जो सबसे पहले किसी भी चीज को करे। तो कोई भी रिफॉर्म लाना हो मूवमेंट में, ठीक है, तो उसके लिए जो आगे आगे चलता है वही होता है अपोस्टल, उसको बोलते हैं प्रचारक, ठीक है। आप देख सकते हो जीसस क्राइस्ट एक अपोस्टल थे, ठीक है, अपने पोस्ट के लिए आगे बढ़े, प्रचार किए, अपने पोस्ट का क्या किए, प्रचार किए, ठीक है। आपको कोई पोस्ट मिला, लोग उसको जाने तो क्या करते हो आप, प्रचार, प्रचार करते हो, पोस्टर लगवाते हो, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो ये हिंदू गॉड है, ये भी एक प्रचारक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट है अपैलिंग। अपैलिंग मतलब होता है भयावक, ठीक है, कॉजिंग शॉक और डिसमे, ऐसा चीज जिसको देखकर आपको शॉक लगे, डर जाओ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस पिक्चर को, ये भयावक है। आप इस पिक्चर को देखो, इसका स्माइल देखो कितना भयावक है, अपीलिंग है, ठीक है। आप पीले पड़ रहे हो, ठीक है, अपीलिंग, आप पैलिंग से ले लो पीले। आप पीले कब पड़ते हो, जब डर जाते हो, शौक में होते हो, तो आपका चेहरा पीला पड़ जाता है। तो आप पीले पड़ रहे हो मतलब आप भया क्या हो रहा है, शौक में आ गए हो, आपको कोई भी चीज भयावक लग रहा है, ठीक है। तो ऐसे याद रखना। अभी ऐसे पर्सन को देख लो, ये शौक में है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट है अपर्टेन। अपर्टेन मतलब होता है संबंध रखना, ठीक है।
अगर मान लो कि आपको मैंने पर्टन से लग, याद कर लो कर्टेन, अगर आपको मैंने कर्टेन दिया मतलब पर्दा दिया, मतलब क्या आपसे मेरा कोई संबंध है तभी तो मैं आपको पर्दे दे रहा हूँ अपने, नहीं तो कोई अपने घर का पर्दा खोल के क्यों किसी अनजान को देगा। तो ऐसा आप रखना, अपर्टन से आपने कर्टन दिया, अपना कर्टन दिया, क्यों दिया? क्योंकि दोनों में संबंध था कुछ, बी अप्रोप्रिएट और एप्लीकेबल, या तो अप्रोप्रिएट था या एप्लीकेबल था, इसलिए आपने अपना पर्दा दे दिया, क्योंकि आपके घर का पर्दा उनके घर में लग गया, मतलब कि अप्रोप्रिएट था और एप्लीकेबल था, तो आपने अपना कर्टन दिया, अपर्टन, आपने अपना कर्टन दिया। ऐसे याद रखना, आप चीजों को ऐसे रिलेट करोगे तो याद हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देखो डॉग्स अलाउड नहीं है तो कैट इसके लिए क्या हो जाएगा, अपर्टन मतलब अप्रोप्रिएट है, ठीक है। अब जॉब के लिए देख लो, यहाँ पे बंदा, ये बंदा अप्रोप्रिएट है, ये बंदा अप्रोप्रिएट है, ये मोबाइल लेके पहुंच गया और इन्होंने अपने नोट्स लेके पहुंचा है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेशन आ गया, जैसा कि आपको पता है। तो आज का पहला ईडियम है a safe pair of hand, मतलब विश्वसनीय व्यक्ति और रिलायबल पर्सन। अरे कोई बंदा है तो एक बंदे के पास कितने हाथ होते हैं, तो दो होते हैं, तो इसको एक पेयर बोलते हैं। अगर आप किसी को कोई भी चीज़ दे तो अपने हाथ में रखने के लिए वो सुरक्षा से रखता है, इसका मतलब क्या है, आप किसी को कोई चीज़ दे रहे हो मतलब आपको उस पर क्या है, विश्वास है, ठीक है। इन सेफ हैंड इसी को बोलते हैं, a safe pair of hand मतलब कि आपका विश्वसनीय व्यक्ति है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ सी चेंज। आपने सी देखा होगा, सी बहुत बड़ा होता है, मतलब अगर समुद्र जैसा कोई बदलाव आएगा मतलब उसमें कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। आप ऐसे याद रखो, आपकी शादी हो जाए तो उसके बाद क्या होता है, सी चेंज होता है, ठीक है। अ प्रोफाउंड और नोटेबल ट्रांसफॉर्मेशन, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन, पूरी की तरह पूरी चेंजिंग हो जाती है, ठीक है। अब देख लो इसको, अब इसकी शादी हो गई तो अब इसके अंदर एस सी चेंज आएगा, पूर्ण परिवर्तन हो जाएगा, पुरानी आदत छोड़ देगा बंदा, ठीक है। अब बीवी जो कहेगी वही मानेगा। और दूसरा एग्जाम्पल आप ले सकते हो कोविड नाइन्टीन का। जब कोविड नाइन्टीन फैला था उसके बाद जब ऑफिस खुली तो उसमें, उसमें कम्प्लीटली चेंज हो गया, उसकी सिक्योरिटी में कम्प्लीटली चेंज हो गया, तो बोल सकते हो और सी चेंज हो गया था। COVID nineteen enterprise security to undergo a sea change, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है a shot in the arm, ठीक है, मतलब उत्साहवर्धक प्रोत्साहन, an encouraging stimulus, something that gives encouragement, ऐसा चीज जो आपको इंकरेज कर दे, साहस दे, प्रोत्साहित करे, ठीक है। तो इंजेक्शन जो म-, आपको करते हैं वो शॉर्ट करते हैं, इंजेक्ट करते हैं उसको शॉर्ट बोलते हैं। तो आपके आर्म में हुआ था कोविड नाइन्टीन का इंजेक्शन, जब आपको आर्म में शॉर्ट हुआ था उसके बाद क्या हुआ था, आप में एक उत्साह जगा था, इंकरेज हो गए थे कि चलो अब हम कोविड नाइन्टीन से बच सकते हैं, हमें इंजेक्शन मिल गया है, ठीक है। तो ऐसे आप याद कर सकते हो। आप इस फिगर को देखो, इसने इसके आर्म में शॉर्ट कर दिया, अब ये उत्साह में आ गया और इसके आर्म में शॉर्ट कर दिया। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है अ साइट फॉर सोर आई, ठीक है। अगर आपकी आंखें में कुछ चला गया हो, आपका आंख एकदम खराश जैसा बोलो तो ऐसा मतलब हो गया कि आपके आंखों में कोई चीज खराबी थी, लेकिन आपको कोई भी चीज देखा, आपने कुछ अच्छा देखा, उसके बाद आपके आंख को बहुत ठंडक पहुंच रही है, तो वही होता है अ साइट फॉर सोर आई, आंख की ठंडक। आपकी आंखें मिचला रही थी, ठीक है, आपको कोई दिखा, कोई पर्सन दिखा या फिर कोई थिंग्स दिखा जो कि आपको एक्सट्रीमली प्लीज करता हो, ठीक है, a person और thing that one is extremely please to see, तो वो आपको आंखों के क्या देगा, ठंडक देगा। अब देख सकते हो, अब हो सकता है ये इसका क्रश हो या कुछ भी हो, तो इसके आंखों को इसको देख के ठंडक मिल गई, तो इसने कहा he is really a sight for sore eye, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना, जो आपके प्रिय हैं, ठीक है, जो आपके क्रश हो जाएंगे तो वो क्या होते हैं, साइट फॉर सोर आई। जब आप, आपकी आंखें या मतलब आप दुख के घड़ी में हो, आप उदास हो रहे हो, उन्हें देखते हो तो अचानक से हैप्पी हो जाते हैं, ठीक है, तो वो आपको आंखों को ठंडक ही पहुंचाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है a snake in the grass, मतलब क्या होता है, आस्तीन का सांप, ठीक है। A treacherous person, an unreliable and deceitful person और सीक्रेट इनेमी, मतलब ऐसा छुपा हुआ आपका इनेमी होता है, उसी को बोलते हैं a snake in the grass, आस्तीन का सांप। अब देखो ग्रास भी ग्रीन है, इसमें स्नेक भी ग्रीन है, अगर छुप जाए तो हमें नहीं दिखेगा, जब हम उसके पास जाएंगे तो हो सकता है वो हमको नुकसान पहुंचा दे, इसलिए बोलते हैं स्नेक इन द ग्रास, मतलब आस्तीन का सांप। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स ओपन करने का समय आ गया। तो अगर आप लोग जुड़े होंगे पहले से क्लास में तो आपको पता होगा कि हमारे पेंडोरा बॉक्स में से क्या निकलता है। जब हम चाबी लेके जाते हैं और इसमें इंसर्ट करते हैं तो हमारा बॉक्स ओपन होता है, और बॉक्स ओपन होता है तो क्या निकलता है, अगर न्यू है तो आप जान लो कि हमारा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें निकलते हैं हंड्रेड गोल्डन रूल्स, जो english grammar के हंड्रेड गोल्डन रूल्स होते हैं, जो कि हेल्पफुल होते हैं एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट को क्वेश्चन को करने के लिए। तो हम एक साथ सौ डिस्कस नहीं कर सकते रूल, तो हम डेली एक एक रूल डिस्कस करते हैं। तो अभी तक हमने सोलह रूल डिस्कस कर लिया था, आज हमारा सेवेंटीन्थ रूल की बारी है। तो अभी हम कर रहे हैं पार्टिस-, पार्टिसिपल्स और इन्फिनिटिव की बात, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या कह रहा है कि अगर बट जो है preposition की तरह यूज हो, ठीक है, और प्रीसेड करे किससे, वर्ब फॉर्म से, कोई भी वर्ब फॉर्म हो उसे प्रीसेड करे, और बट जो है preposition की तरह यूज हो तो हमेशा बेयर इन्फिनिटिव ही लेगा। बट का यूज हम preposition के रूप में करेंगे तो हमेशा बेयर इन्फिनिटिव होगा। जैसे देख सकते हैं he did nothing but to wander, तो यहाँ पे टू गलत हो जाएगा क्योंकि बट का यूज यहाँ पे preposition की तरह हो रहा है, ठीक है, तो टू यहाँ पे नहीं होगा, हमें बेयर इन्फिनिटिव चाहिए। तो करेक्ट क्या हो जाएगा, he did nothing but wander, ठीक है। तब इस रूल को पढ़ लेना, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं exam में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट, जैसा आपको पता है कि पी वाई क्यू क्वेश्चन होते हैं vocab के, जिसका मैं डिस्कस करता हूं, तो आज डिस्कस करेंगे सिक्स दिसंबर के शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। आपको दस सेकंड मिलेंगे क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, तो फटाफट आंसर कीजिए। तो आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, ओल्ड का। बहुत ही इजी वर्ड है, आई होप अभी तक आप लोगों ने इसका आंसर बता दिया होगा। चार ऑप्शन है, कॉन्टेम्पररी, एज, रिसेंट, वर्नल। चलिए टाइम अप हो गया। ओल्ड मतलब पुराना होता है, ठीक है, बूढ़ा भी बोल सकते हो, तो इसका जो सही सिनोनिम्स होगा वो होगा एज। और बात कर ले कंटेम्पररी का, तो कंटेम्पररी मतलब होता है समकालीन, ऑफ सेम टाइम, ठीक है। रिसेंट आपको पता ही है, हाल का ही, ठीक है। वर्नल मतलब होता है ताजा, फ्रेश बोल सकते हो इसको, आप बोल सकते हो ताजा या फिर फ्रेश, ग्रीन, ये सब इसको सिनोनिम्स है। और क्या बोल सकते हो, न्यू, रिसेंट भी इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको इसके Antonyms बताना है कंसोलिडेटेड का। चार ऑप्शन है, वीकेंड, डिवाइस्ड, स्ट्रेंथन, फॉर्मुलेटेड। चलिए फटाफट अपोजिट बताइए, ठीक है। कॉन्सो कंसोलिडेटेड मतलब होता है यूनाइटेड, ठीक है, इसको बोल सकते हैं यूनाइटेड बोल सकते हैं, यूनाइटेड बोल सकते हो, यूनिफाइड बोल सकते हो, ठीक है, ज्वाइंट बोल सकते हो। तो कोई भी चीज़ अगर यूनाइटेड होगा, यूनिफाइड होगा, ज्वाइंट होगा, तो क्या होगा, वो बहुत ही स्ट्रांग हो जाएगा। तो इसके जो अपोजिट होगा वो होगा वीकेंड, ठीक है, मतलब कमजोर होना, वीक होना, ठीक है, किसी भी चीज को कमजोर कर देना। और डिवाइस्ड का मतलब बता दूं मैं आपको, तो इसका मतलब होता है रेडी, ठीक है, रेडी करना या फॉर्मुलेट करना किसी भी चीज को, तो फॉर्मुलेटेड भी इसका सिनोनिम्स ही है, ठीक है। तो फॉर्मुलेटेड भी जो है इसके सिनोनिम्स ही है। और स्ट्रेंथन मतलब आपको पता ही है, फॉर्मुलेटेड इसका ही सिनोनिम। तो चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको दिया हुआ लैटिन एंड ग्रीक, इस ईडियम का मतलब आपको बताना है, ठीक है। दस सेकंड मिलेगा, आपका टाइम स्टार्ट होता है। आप ईडियम है लैटिन एंड ग्रीक, चार option interesting, lucid, unbiased, incomprehensible. चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप कि आप लोगों ने इसका करेक्ट आंसर दे दिया होगा। तो लैटिन एंड ग्रीक का मतलब होता है, इस ईडियम का मतलब होता है इनकम्प्रीहेंसिबल। इनकम्प्रीहेंसिबल मतलब क्या होता है, जिसे समझना पॉसिबल ना हो, जिसे समझना असंभव हो, ठीक है। तो लैटिन एंड ग्रीक ईडियम का यही मतलब होता है। इंटरेस्टिंग आपको पता है, लूसिड क्लियर होता है, अनबायस्ड मतलब क्या होता है, निष्पक्ष, ठीक है, बेसलेस बोल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं।
नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बनाना है कॉन्सेंसस का। चार ऑप्शन है, डिसीव्स, एक्सेप्टेंस, म्यूचुअली, एग्रीमेंट। ठीक है, फटाफट आंसर करेंगे। ठीक है, कमेंट बॉक्स में तेजी में आंसर कीजिए आप लोग। तो चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया और आई होप आप लोगों ने सही आंसर किया होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा कॉन्सेंसस का वो होगा सिनोनिम्स एग्रीमेंट। ठीक है, कॉन्सेंसस मतलब ही होता है एग्रीमेंट, सहमति दिखाना। आप बोल सकते हो इसको, इसका एक और सिनोनिम्स मुझे याद आ रहा है वो होगा एकॉर्ड। ठीक है, डिसीव्स मतलब आपको पता है धोखा देना, एक्सेप्टेंस मतलब स्वीकृत करना, म्यूचुअली मतलब आपको पता है आपस में सामंजस्य बोल सकते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट ईडियम बताना है आपको, इस वर्ड के लिए आपको अप्रोप्रिएट ईडियम बताना है। वेरी लिटिल फ्रीडम मतलब बहुत कम आज़ादी मिले, तो इसके लिए एक ईडियम है। ठीक है, आपको इन ऑप्शंस पर ढूंढ के बताना कि सही ईडियम है क्या। चलिए इसके साथ टाइम अप हो गया। ठीक है, तो आई होप कि आप लोगों ने सही ईडियम ढूंढ लिया होगा वेरी लिटिल फ्रीडम के लिए। तो इसका जो सही ईडियम है वो है एल्बो रूम। ठीक है, एल्बो रूम मतलब क्या होता है, आपकी जो एल्बो है बस उतना ही जगह हो, मतलब कि बहुत ही कम स्पेस हो। ठीक है, वेरी लिटिल फ्रीडम। चलिए बाकी जो ईडियम्स हैं, ठीक है, and old head on young shoulder, ये सब आगे के क्लासेस में आएंगे तो मैं वहीं पे डिस्कस करूंगा इन लोग इन सबको। ठीक है, तो आप ऐसा मत समझना कि मैंने इसको छोड़ दिया, तो मैं इसको इसलिए छोड़ रहा हूँ क्योंकि आगे डिस्कस करूंगा एकदम अच्छे वे में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है एस्टेब्लिश्ड का, और आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का। ठीक है, चार ऑप्शन है, डिस्प्लेस्ड, फेल, ग्रेटिफाइड, पुपिल्स। ठीक है, चलिए इसी के साथ टाइम अप हो गया। आई होप कि आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा, क्योंकि एस्टेब्लिश बहुत ही इजी वर्ड है। ठीक है, तो पहले मैं इसका मतलब ही बता देता हूँ। ठीक है, आंसर बताने से पहले एस्टेब्लिश मतलब होता है स्थापित करना। ठीक है, आप इसको बोल सकते हो इंस्टॉल्ड, या फिर आप बोल सकते हो फाउंडेड, ये सब इसके सिनोनिम्स है। तो अभी तक आपको इसके एंटोनिम्स पता ही चला गया, स्थापित करना है तो इसका एंटोनिम्स क्या होगा, डिस्प्लेस्ड मतलब क्या होता है, विस्थापित करना। ठीक है, स्थापित का ऑपोजिट होता है विस्थापित। फेल आपको पता ही है। ठीक है, ग्रेटिफाइड, ग्रेटिफाइड मतलब आपको पता ही था, कल मैंने बताया था ग्रेटिफाइड का मतलब क्या था, संतोष। ठीक है, ये इसका मतलब होता है। आप इसको बोल सकते हो सूद, ठीक है, कल मैंने इसको डिस्कस किया था। पुपिल क्या होता है? पुपिल मतलब होता है जो स्कूल जाते हैं छात्र, स्कूल में पढ़ने वाले छात्र को ही कहते हैं पुपिल्स। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट होमवर्क है आपको वन वर्ड, इसका वन वर्ड का मतलब बताना कि वन वर्ड इसके लिए क्या होगा। ठीक है, एक पिक्चर भी दिया है आपके हेल्प के लिए, a person who work for an expert to learn a trade. इस पिक्चर से आपको पता चल रहा होगा कि क्या कहते हैं, तो आपको कमेंट बॉक्स में फटाफट आंसर करना है। ठीक है, होमवर्क है आपका, तो वीडियो ओवर होने के बाद आप आंसर करेंगे कि इसका सही आंसर क्या है। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आपको आज का क्लास कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें क्लास को, और जो आपके फ्रेंड्स या जिन्हें ज़रूरत हो कि vocab सीखना हो, कंप्लीट क्लास चाहिए english की, वो भी कम समय में 25 से 30 मिनट में, तो आप उनके शेयर ज़रूर करें। ठीक है, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। ठीक है, कुछ नया कंटेंट लाता हूँ, कुछ नए तरीके यूज करूँगा। ठीक है, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।